जैई श्री कृष्ण दोस्तों, रक्षा बद्धन का त्योहार प्रतिक वर्ष श्रावन मास की पुर्णीमा के दिन मनाया जाता है इसलिए इसे राखी पुर्णीमा के नाम से भी जाना जाता है यह परव भाई बहन का प्रेम का उत्सव है इस दिन बहने भाईयों की सम्रुद्धी के लिए उनकी कलाई पर रंग बे रंगी राखिया बानती है वही भाई बहनों को उनकी रक्षा का वचन देते है यह सबसे बड़े हिंद्यू तोहारों में से एक है आईए जानते है कि इस साल भाई बहन की कलाई पर राखिय बानने का क्या शुब महुरत है हिंदू पंचांग के अनुसार राखिपूर नीमा 22 अगस्त 2021 को बढ़ रही है दिनांक 22 अगस्त 2021 को रक्षा बंदन के दिन प्रातिकाल सुबह 6 बजे से 12 बचकर 30 मिनिट तक चर लाभ अमरुत के तीन विश्व प्रसिद्धी चोगडिया मोरत रहेंगे इसमें माताय बहने अपने प्रिये भाईयों की कलाई पर रक्षा सुत्र बान सकती है यह राखि बानने का सबसे उत्तम समय रहेगा इसके बाद सायंकाल 4 बचकर 50 मिनिट से लेकर सायंकाल 6 बजे से 20 मिनिट तक शुभका चोगडिया मोरतर रहेगा रक्षा बंदन का परिव श्रावन मास में उस दिन मनाया जाता है जिस दिन पोर्णी मा अप्राह काल में पड़ रही हो हाला कि आगे दिये गए इन नियमों को भी ध्यान में रखना आवश्यक है यदि पोर्णी मा के दोरान अप्राह काल में भदरा हो तो रक्षाबंदन नहीं मनाना चाहिए ऐसे में यदि पूर्णी मा अगले दिन की शुरुवाती तीन मुहुरतों में हो तो परवके सारे विदिविधान अगले दिन के अप्राहकाल में करने चाहिए यदि पूर्णीमा अगले दिन के शुरुवाती तीन मुहरतों में ना हो तो रक्षाबंदन को पहले ही दिन भद्रा के बाद प्रदोश काल के उतरार्ध में मना सकते है पंजाब में आदी कुछ शेत्रों में अपराहकाल को अधिक महत्वपुर्ण नहीं माना जाता है इसलिए महा मध्यान हकाल से पहले राखी का त्योहार मनाने का चलन है लेकिन शास्त्रों के अनुसार बद्रा होने पर रक्षाबंदन मनाने का पुरी तरह से निशेद है चाहे कोई भी स्तिती क्यों ना हो रक्षा बंधन की दिन बहने भाईयों की कलाई पर रक्षा सुत्र या राखी बानती है साथ ही वे भाईयों की दिरगायू संबुरुद्धिवक खुशी आदी की कामना करती है आईये अब कुछ मौरानी घटनाओं के बारे में जानते है जिसका संबंध रक्षा बंधन परवसे जुड़ा है माननेता है कि इस दिन द्रौपदी ने भगवान श्रीकृष्ण के हाथों पर चोट लगने के बाद अपनी साड़ी से कुछ कपड़ा फाड़ कर बांधा था द्रौपदी की इस उदारता के लिए श्रीकृष्ण भगवान ने उन्हें वच्छन दिया था कि बे द्रौपदी की हमेशा रक्षा करेंगे इसलिए दुशासन द्वारा चीरहरन की कोशिश के समय भगवान श्रीकृष्ण ने आकर द्रौपदी की रक्षा की थी एक अन्य एतिहासिक जन्षृती के अनुसार मदद हासिल करने के लिए चित्तोड की राणी करनावती ने मुगल समराठ हुमायू को राखी भेजी थी हुमायू ने राखी का संबान किया और अपनी बहन की रक्षा गुजरात की समराठ से की थी मान्यता यह भी है कि इस देन देवी लक्षिमे ने समराठ बाली की कलाई पर राखी बान दी थी कुछ इस तरीके से आप रक्षा बंदन मना सकते हैं आपको रक्षा बंदन की हारदेख हारदेख शुपकाम ना है आशा है मित्रों आपको हमारी छोटी से प्रस्तिती अच्छी लगी होंगी अगर अच्छी लगी तो अपने मित्रों संग शेर करके लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले राधे राधे Questions के लिए comment जरूर कीजिए support के लिए subscribe जरूर कीजिए धन्यवाद